पत्रिकाओं में प्रकाशित उत्कृष्ट लेखों को पुरस्कृत करने के लिए राजभाषा विभाग द्वारा वर्ष 2012-13 से एक नई पुरस्कार योजना का आरंभ किया गया है। इस योजना के अंतर्गत Hindi भाषी तथा हिंदीतर भाषी लेखकों को प्रमाण पत्र तथा नकद पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे। प्रथम पुरस्कार बीस हज़ार रुपये, द्वितीय पुरस्कार अट्ठारह हज़ार रुपये तथा तृतीय पुरस्कार पंद्रह हज़ार रुपये हैं। पहले Hindi भाषी लेखकों के लिए प्रथम पुरस्कार सूचना प्रौद्योगिकी में नागरी लेख को पुरस्कार ग्रहण करेंगे डॉक्टर ओम विकास। द्वितीय पुरस्कार अंतरिक्ष आधारित सौर पावर लेख को पुरस्कार ग्रहण करेंगे श्री काली शंकर। तृतीय पुरस्कार खनिज अन्वेषण एवं जनहित के अन्य कार्यों हेतु मानव निर्मित उपग्रह एक तकनीकी परिदृश्य पुरस्कार ग्रहण कर रहे हैं श्री कमलेश कुमार बराया। और अब हिंदीतर भाषी लेखकों के लिए प्रथम पुरस्कार संपूर्ण प्राधिकार डिजिटल इंजन नियंत्रण प्रणाली में सन्निहित सॉफ्टवेयर का परिवर्तन प्रबंधन पुरस्कार ग्रहण कर रहे हैं श्री हेम कपिल, सुश्री लक्ष्मी विनोद, श्री महेश एम राव और सुश्री शोभा एस प्रभु। द्वितीय पुरस्कार बाबा नागार्जुन और उनकी सामाजिक चेतना लेख को पुरस्कार ग्रहण कर रही हैं श्रीमती वी सुगुणा। तृतीय पुरस्कार इलेक्ट्रॉनिक अपशिष्ट और भारत लेख को पुरस्कार ग्रहण करेंगे डॉक्टर संदीप चटर्जी।
Hindi Diwas के अवसर पर हम पर आप सबको मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सभी जानते हैं कि किसी भी राष्ट्र की पहचान उसकी संस्कृति एवं भाषा से होती है। इस पृष्ठभूमि में आज़ादी मिलने के बाद संविधान निर्माताओं ने हमारी बहुसांस्कृतिक परंपरा के साथ साथ देश, समाज और जनता के हित को ध्यान में रखते हुए 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को Hindi को संघ के राजभाषा बनाया था। उस समय यह महसूस किया गया कि Hindi के रूप ऐसा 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 होना चाहिए कि वो भारतीय संस्कृति की अनेकता में एकता को प्रस्तुत कर सके। Hindi भाषा भारतीय संस्कृति को एक रूप रखने का ये कार्य निरंतर कर रही है। जन जनसंपर्क की इस भाषा को सरकारी तंत्र में स्थापित होने में कुछ समय अवश्य लग रहा है, लेकिन वो दिन दूर नहीं जब Hindi सरकारी तंत्र में सबकी मनपसंद भाषा बनकर उभरेगी।
ये प्रसन्नता का विषय है कि हमारी इस राजभाषा नीति के क्रियान्वयन से सरकार के विभिन्न मंत्रालयों एवं विभागों द्वारा संचालित जन कल्याण की विभिन्न योजनाओं की जानकारी आम नागरिकों को Hindi में मिल रही है। इस, इसका माध्यम चाहे समाचार पत्रों से हो, विभिन्न पत्र पत्रिकाएँ से हो, पुस्तकों से, रेडियो से, टीवी, इंटरनेट, ईमेल या मोबाइल या किसी भी संसाधन से हो, इससे गरीब, पिछड़े एवं कमजोर कमज़ोर वर्गों को लोग भी लाभान्वित हो, होते हुए देश की मुख्य धारा में जुड़ रहे हैं। अपने दैनिक कार्यों में हम Hindi का प्रयोग स्वाभाविक रूप से करना हमें करना चाहिए। प्रशासनिक कार्यों में यही सोच संविधान निर्माताओं की के भावनाओं को साकार कर सकती है। अतः प्रत्येक कार्यालय प्रमुख को Hindi के प्रचार प्रसार को अपना नैतिक दायित्व समझकर अपने अधीन कार्य करने वाले कर्मचारियों को Hindi में कार्य करने के लिए उत्साहित करना चाहिए। मुझे लगता है कि उत्साहित करने का यही कदम मूल रूप से मूल रूप से टिप्पणी और मसौदा लेखन, पत्र पत्रिकाओं के प्रकाशन, मूल Hindi पुस्तकों के लेखन, तकनीकी साहित्य का अनुवाद सामने लाने में सहायक होगा। आज से इस समारोह में जिन संगठनों और व्यक्तियों को पुरस्कार प्राप्त हुआ है, मैं उन सबको हार्दिक बधाई देना चाहता हूँ। आशा करता हूँ कि भविष्य में अन्य सरकारी संगठन भी इससे प्रेरणा लेंगे और प्रशासनिक कार्यों में राजभाषा Hindi को अधिक से अधिक प्रयोग करेंगे। अंत में मैं ये कहना चाहता हूँ कि प्रशासनिक कार्यों में राजभाषा के रूप में Hindi को अधिक से अधिक प्रयोग हो, इसके लिए ये समझना और दूसरों को समझाना अति आवश्यक है कि Hindi भाषा के प्रति जागरूकता का मतलब राष्ट्र की आत्मा के प्रति जागरूकता है। आइए Hindi दिवस के इस शुभ अवसर पर हम Hindi को सरकारी तंत्र के हर क्षेत्र में प्रयोग करने एवं जन जन को आम भाषा बनाने का संकल्प लें। जय हिंद।
Hindi दिवस के अवसर पर आप सबको हार्दिक बधाई और शुभकामनाएँ। इस समारोह में आप सबके बीच उपस्थित होकर मुझे बहुत खुशी हो रही है। भारत विविधता की देश है। यहाँ अनेक भाषाएँ और बोलियों बोली जाती है। Hindi आम आदमी की भाषा के रूप में देश की एकता का सूत्र है। महात्मा गांधी, लोकमान्य तिलक, सुभाष चंद्र बोस, राजगोपालाचारी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, मौलाना आज़ाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल जैसे महान राष्ट्र निर्माताओं ने Hindi के माध्यम से आज़ादी की लड़ाई लड़ी थी। महान नेता आचार्य केशव चंद्र सेन ने सन 1875 में ही सुलभ समाचार में लिखा था, अपनी बात को इस देश में आखिरी व्यक्ति तक पहुंचाने का सरलतम मार्ग है Hindi, क्योंकि Hindi भारत के जन सामान्य की आत्मा में बसती है। किसी भी भाषा का विकास उसके साहित्य पर निर्भर करता है। इसके लिए ज़रूरी है कि Hindi एवं अन्य भारतीय भाषाओं में उच्च कोटि के साहित्य का सृजन किया जाए। तकनीकी के विषयों की पुस्तकों को भी सरल भाषा में उपलब्ध करना कराना होगा तथा अंग्रेजी में प्रचलित इन पुस्तकों को Hindi तथा भारतीय भाषाओं में अनुवाद कराना होगा। इस दिशा में हमारे विश्वविद्यालय अहम भूमिका निभा सकते हैं। अभी कुछ ही समय पूर्व मुझे मध्य प्रदेश में अटल बिहारी वाजपेयी Hindi विश्वविद्यालय की आधारशिला रखने का अवसर मिला था। मुझे विश्वास है कि हमारे ऐसे शिक्षा संस्थान Hindi में साहित्य एवं शोध को बढ़ावा देंगे। देवियों और सज्जनों, आज का युग सूचना तकनीकी का युग है। Internet की सहायता से सूचनाओं को आदान प्रदान तेज़ी से हो रहा है। हमें Internet में Hindi तथा अन्य भारतीय भाषाओं के प्रयोग का बढ़ाना होगा। मुझे बताया गया है कि राजभाषा विभाग ने Internet पर Hindi सीखने तथा Hindi अनुवाद की सेवाएं उपलब्ध कराई है। मुझे खुशी है कि अब सरकारी विभागों की Website में Hindi में भी उपलब्ध है। मुझे उम्मीद है कि भविष्य में Internet के Internet के माध्यम से Hindi को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बढ़ावा देने के लिए हम और अधिक प्रयास करेंगे। वर्धा में महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय तथा मॉरिशस में Hindi सचिवालय की स्थापना ऐसे ही कुछ प्रयास है। विदेशों में बसे भारतीय मूल के प्रवासियों द्वारा भी Hindi को विश्व भाषा बनाने का दिशा में सहयोग दिया जा रहा है। हम सभी का ये प्रयास होना चाहिए कि Hindi को संयुक्त राष्ट्र की मान्य भाषा का दर्जा जल्दी से जल्दी प्राप्त हो।
अंत में मैं सभी पुरस्कार विजेताओं को उनकी उपलब्धियों के लिए बधाई देता हूँ। मुझे उम्मीद है कि ये पुरस्कार हमें Hindi में अधिक से अधिक कार्य करने के लिए प्रोत्साहित करेंगे। Hindi Diwas के इस आयोजन के लिए मैं राजभाषा विभाग को बधाई देता हूँ। मैं कविगुरु रविंद्रनाथ ठाकुर को शब्दों को दोहराते हुए अपनी बात समाप्त करूँगा। गुरुदेव ने कहा था, भारत की सब प्रांतीय बोलियाँ अपने घर में रानी बनकर रहे और आधुनिक भाषाओं के हार की मध्यमणि Hindi भारत भारती होकर विराजित रहे। धन्यवाद। जय हिंद।